सर्व सिद्ध सिद्धि प्रिय वक्रतुंड महाकाय गजानना हे महामहे।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ कृपा शंकर शर्मा। आज मैं एक ऐसी हस्ती से आपका परिचय करवाने जा रहा हूं जो सिंगर तो हैं ही, साथ ही वो ऐसे संतों के सानिध्य में रहे जिनसे पूरा विश्व ज्ञान प्राप्त कर रहा है। ऐसे संतों के साथ रहे, उनके साथ समय बिताया उन्होंने, जिनका आज पूरा विश्व अनुयायी है। हम बात करेंगे, हमारे साथ में खास मेहमान मौजूद हैं सोमेश्वर नारायण शर्मा जी। सोमेश्वर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सोमेश्वर सिर्फ इस नाम से ही नहीं, सोमेश्वर महादेवन के नाम से भी प्रसिद्ध हैं। इनके इस नाम में भी बहुत सारा इंटरेस्ट है, बहुत सारा कारण है, इसमें रुचि है कि ये नाम कैसे पड़ा। इसके साथ ही सोमेश्वर के बारे में आपको हम बहुत सारी बातें बताएंगे। सोमेश्वर नारायण जी जहां फिल्मों में संगीत दे चुके हैं, तो इसके साथ ही इनकी ऐसी उपलब्धियां हैं जिनका जिक्र हम आपसे ज़रूर इस पूरे कार्यक्रम के दौरान करेंगे। छोटी सी उम्र में इस सफलता तक, यानी कि शून्य से शिखर तक का जो सफ़र रहा, वहाँ कैसे पहुँचे, अनंत शिखर को कैसे छुआ, तमाम पहलुओं को भी जानने की कोशिश करेंगे और दर्शकों के साथ ये अनुभव भी साझा करेंगे। सबसे पहले मैं इनका जो सबसे ताज़ा कीर्तिमान कहें या अनुभव कहें या ये मान लीजिए सौभाग्य की बात हो, उसका जिक्र करना चाहूँगा, जहाँ से शुरुआत करना चाहेंगे इस पूरे साक्षात्कार की। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम हुआ है 22 जनवरी को, पूरा विश्व उसका साक्षी बना और हर किसी को इंतजार था इस दिन का। सबसे महत्वपूर्ण बात, उस समय मंच पर तमाम दिग्गजों के साथ सोमेश्वर जी भी वहां पे मौजूद थे। आप उस पल के बारे में बताएं और वहां उस कार्यक्रम में किस रूप में आपको निमंत्रण दिया गया था ये भी बताएं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया कृपा शंकर जी, आपने हमें स्टूडियो में यहाँ पर बुलाया। आ, आ, मेरा जो एक ही आ, आ, जिसे मैं जिसे फॉलो करता हूँ, जिसे बोलते हैं, तो वो कहते हैं जननी जन्म भूमश्च स्वर्गादपि गरीयसी, अर्थात जननी और जन्मभूमि स्वर्ग से भी प्रिय हैं। तो मैं हूँ एक राजस्थानी कलाकार, छोटा सा कस्बे से, सरदार शहर चूरू से हूँ मैं। और हमारी जो सानिध्य में मैं करीब बारह गुरु के सानिध्य में मैंने अपनी शिक्षा ग्रहण करी म्यूज़िक की। और क्योंकि फादर एक गवर्नमेंट सर्वेंट थे, हरिओम नारायण शर्मा, जो मेरे गुरु रहे हैं सबसे पहले, आ, मेरे पिता ही थे गुरु, और उन्होंने ही मुझे कहा कि सोमेश्वर आपकी बहुत अच्छी आवाज़ है, तुम्हें इसमें कुछ करियर बनाना चाहिए। नहीं तो ज़्यादातर अपने देखते हैं कि पेरेंट्स इसके सपोर्ट में नहीं होते हैं, लेकिन उनके सपोर्ट से मैं आज जो हूँ, मैं उन्हीं के सपोर्ट से हूँ। मेरी माता का आशीर्वाद है, उनका, मेरे बुज़ुर्गों का आशीर्वाद है साथ में, और संतों का आशीर्वाद है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है हमारे लिए। तो हम लोगों का, हमें उम्मीद नहीं थी कि मेरा एक भजन था अवध में आज दिवाली है, जो चलाया गया वहाँ पे अयोध्या के राम मंदिर में।
प्राण प्रतिष्ठा जब हुई, वो जब भूमि पूजन हुआ था अयोध्या में, उसके जस्ट बाद में हमारा ये रिलीज़ हुआ था और उस टाइम हम लोगों को उम्मीद नहीं थी कि वो अयोध्या में बजेगा गली गली में, और आज भी बज रहा है वो।
जी। बहुत अच्छी बात है।
तो इस बार हमारा क्या हुआ था कि चित्रकूट धाम हमारा एक है, जो जगत गुरु जी राम भद्राचार्य जी हैं, हमारे गुरुदेव हैं, उनके आदेश से हम लोग चित्रकूट गए थे और वहाँ पे उन्होंने कहा था कि सोमेश्वर, वो जब यहाँ पर सालासर में आए थे तो उनकी एक राम कथा हुई थी बहुत ही शानदार, तो वहाँ पे भी मैंने अपना एक भजन प्रस्तुत किया था।
जी। जी।
तो उन्होंने मुझे चित्रकूट में इनवाइट किया था कि तब यशस्वी हमारे प्रधानमंत्री जी मोदी जी भी पधारे थे वहाँ पर, और उन्होंने वहाँ पर कहा था कि प्राण प्रतिष्ठा में आपका एक भजन मेरी तरफ से आपको ये मान लो आदेश है कि आपको गाना ही पड़ेगा।
जी। बहुत अच्छी बात है। हाँ।
तो मुझे कहा कि ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ गुरुजी, आप अगर इतना आदेश दे रहे हैं तो मैं अपने जो भी कोशिश होती है, मेरे ज़्यादातर जो गाने हैं वो मेरे मामा लिखते हैं, विकास शर्मा जी।
जी।
तो उन्होंने एक गाना जो भजन बनाया वो था नमो राघवाय, जो उन्हीं के मंत्र से हम जो गुरु जी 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 जो गुरुदेव हैं राम भद्राचार्य जी, उन्हीं का रामानंद मिशन के जो हैं संप्रदाय के, तो उन्हीं का ही ये मंत्र है नमो राघवाय, जिसका जिसके ऊपर मैंने ये भजन बनाया।
आपके जो गुरु हैं उनके मंत्र पे ही वो भजन बना। जी। हाँ।
तो उनको मैंने चित्रकूट में जब मैं इनवाइट हुआ तो वहाँ पे जाके सुनाया कि गुरुजी ये मैं, मैंने भजन बनाया है और उसमें मैंने आपका गिरिधर जो बचपन का नाम है वो भी यूज़ किया है।
मेरा भजन।
<laughs> हालांकि वहाँ के जो उनके सेवा में रहते हैं और भी आचार्य जी हैं वो सब लोग नाराज़ हो गए कि गिरिधर तो मेरा बच, इनका बचपन का नाम है, आपने कैसे ले लिया। लेकिन उन्होंने मुझे ये भी एक अनुमति दी कि तुम यूज़ कर सकते हो, <laughs> क्योंकि वो बहुत एक मेरे लिए बड़ी बात थी कि उन्होंने इतना अच्छा मुझे ये चीज़ें गाइड करी।
सही बात।
और उस टाइम मेरा पूरा भजन उन्होंने सुना और उस टाइम बहुत रफ लेके मैं गया था और मैं अपनी माता श्री को लेके गया था। तो माता जी को भी कहा कि आप ये बताएं, इसको गाइड करें आगे कि कैसे इसका भजन कैसे तैयार हो, आपके अगर इसमें कुछ शब्द डल जाएं। तो उन्होंने भी कुछ बहुत अच्छे अच्छे हमें शब्द उसमें बताए।
शब्द उसमें
जैसे कि मैंने गिरधर बोला था तो उन्होंने वो संस्कृत के इतने ज्ञाता है और एक वो है कि वो गिरिधर बोला बोला जाए उसको, उस वर्ड को गिरधर नहीं है वो गिरिधर है।
जी, गिरिधर है वो।
तो इतने छोटे छोटे वर्ड्स को उन्होंने इतना प्योर प्योरिफिकेशन से और इतने डेडिकेटेडली मुझे बताया और मुझे गले से लगा लिया। जब मैंने पूरा भजन ख़त्म किया तो मुझे बहुत आश्चर्य हुआ कि गुरुजी का इतना लोग सानिध्य में रहकर इतना बड़ा आशीर्वाद मुझे मिला वो। और उन्होंने फिर मुझे रामलला की जब प्राण प्रतिष्ठा थी तो वहाँ पर बुलाया अयोध्या में, और जो हमारे उनके जो उत्तराधिकारी हैं श्री रामचंद्र दास जी महाराज, तो उन्होंने भी मुझे याद किया।
जी। हाँ, हाँ।
उन्होंने कहा यार अपने घर का कार्यक्रम है, तुम्हें तो आना ही पड़ेगा। तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी कि एक सौभाग्यशाली मैं मानता हूँ अपने आप को, और मैं तो पूरे राजस्थान की तरफ से एक रिप्रेजेंटेटिव था, तो एक मैं राजस्थान को रिप्रेजेंट कर रहा था।
सौभाग्य की बात।
तो वहाँ पे मुझे सबसे ज़्यादा यही था कि मैं आज कलाकारों के लिए काम कर रहा हूँ और राजस्थान की मिट्टी के लिए समर्पित हूँ। और अभी मैंने सौ से सवा सौ आर्टिस्ट को काम दे चुका हूँ और अभी सेंट्रल मिनिस्ट्री में मुझे भारत भूषण का अवार्ड दिया इसीलिए।
बहुत बहुत अच्छी बात है, यानी कि गुरु कृपा से ही, संत कृपा से ही वो मौका मिला जिसके लिए पूरा देश इंतजार कर रहा था। हर किसी को इंतजार था कि प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में पहुंच सकें, रामलला के दर्शन कर सकें, तो वो सौभाग्य इनको मिल पाया। ये बहुत बड़ी बात होती है। मंच पे जिस गणेश वंदना की आप बात कर रहे थे, मैं चाहूँगा दर्शकों से आप साझा करें, एक पंक्ति कम से कम आप दर्शकों को सुनाएं।
जी, उस गणपति वंदना का जो आगाज हुआ प्राण प्रतिष्ठा का, वो अमृत महोत्सव जो था वो पिचहत्तरवां जन्म उत्सव था भद्राचार्य जी का, जो उसे अमृत महोत्सव का नाम दिया गया। तो वहाँ पर सभी दिग्गज नेता, सभी दिग्गज कलाकार, हम जैसे छोटे कलाकार भी थे वहाँ पर, तो उन्होंने कहा, लेकिन मुझे आमंत्रित किया गया कि आप ये जो गणपति वंदना आपसे शुरुआत की जाए सोमेश्वर, क्योंकि आप गुरुजी के लाडले शिष्य हैं। तो मेरे लिए एक और भी बड़ी बात थी कि अगर आपने मुझे बुलाया और आपने सबसे पहले मेरा नाम याद किया है, तो मैंने गुरुजी के आदेश पे वो गणपति वंदना की शुरुआत की। मेरा एक रिलीज़ हुआ था यूएसए क्यू प्रोडक्शन, मेरा यूट्यूब चैनल है, उस पर गजानना हे माम हे, जो मेरे मामा ने ही लिखा था, विकास शर्मा जी ने, तो उसमें छत्तीस नाम है गणेश जी के। तो उस उसमें बेसिकली वो ऐसा था कि गौरी सुता अलम पता रुद्र प्रिय एक दंत गणाध्यक्ष हे महामहे, गौरी सुता अलम पता रुद्र प्रिय एक दंत गणाध्यक्ष हे महामहे, प्रथम पूज्य गणपति बप्पा मोरया, बप्पा मोरया मेरे बप्पा मोरया, तेरे भक्त झूम कर कहें, सर्व सिद्ध सिद्ध प्रिय वक्रतुंड महाकाय गजानना हे महामहे।
जी, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। गणेश जी के इतने नाम इस भजन में आ गए, ये अपने आप में खूबसूरती है। देखिए, स्तुति ईश्वर की हम सब करते हैं और गणेश जी तो प्रथम पूज्य हैं, उनसे ही हर चीज़ की शुरुआत होती है, हर कार्यक्रम की शुरुआत होती है। और इतना सुंदर पिरोया इन्होंने, और यही कारण रहा कि शायद ईश्वर की वो कृपा हुई कि इन्हें मंच पे सबसे पहले बुलाया गया। वहाँ आप पहुँचे रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में, उससे पहले का कोई ऐसा अनुभव आप साझा करना चाहेंगे दर्शकों के साथ में जो आपके लिए अभूतपूर्व था, आपके लिए एक ऐसा था कि जिसके बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते थे? क्या ऐसा कोई ईश्वर का कोई आपको अनुभव हुआ वहाँ पे, ऐसी कोई अनुभूति जिसे आप साझा करना चाहें?
जी बिल्कुल। आ, क्या होता है कि बोलते हैं बिनु हरि कृपा मिले नहीं संता, तो वही चीज़ है कि आ, हमारे ऊपर हरि कृपा के बिना तो कहीं भी कहीं भी चले जाओ आप, कुछ भी आपको नहीं मिल सकता है। आपको कोई कितना ही आप किसी भी आप मन लगा के आप काम कर रहे हैं, अगर जब तक वो हरि कृपा ना हो, माता पिता का आशीर्वाद ना हो, वो मिल ही नहीं सकता, वो संभव ही नहीं है। तो हमें ऐसी उम्मीद थी कि अयोध्या तो अपने आप में एक पूरी ऐसी पवित्र भूमि है कि कण कण में वहाँ पे श्री राम जी बसते हैं, और वहाँ पे माता सीता का भी इतना मतलब वहाँ पर समाई हैं। तो ऑब्वियस ही बात है कि वो अपने आप में इतना पवित्र है कि वहाँ पे जाते ही आप एकदम आप भाव विभोर होके आपका अपने आप ही अश्रुधारा बह रही है और वो चीज़ें हो रही है, तो वो अपने आप भाव ऐसे हो जाते हैं लोगों के कि वहाँ पे हर गली में, हर गली में राम सीता राम सीता राम, तो वो एक पूरा माहौल बन जाता है।
पूरा वहाँ माहौल क्रिएट हो जाता है। ऐसा ऐसा कोई समय रहा है, ऐसा कोई इस आ, कोई घटनाक्रम रहा जिसे आपको लगा कि मेरे तो श्री राम ही सामने आ गए?
और आप जी बिल्कुल हुआ। आ, हुआ क्या था कि 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा थी, सुबह सुबह साढ़े छः बजे हमें टेंट सिटी में रुकवाया गया था। और वहाँ पर क्या था कि सुबह एकदम धुंध थी और करीब मैं 11 दिन वहाँ पर रहा अयोध्या में और हम 13 तारीख की रात को वहाँ पर पहुँच गए थे। तो कोई भी सुविधा वहाँ पर हमें ऐसा लग रहा था कि यार पता नहीं एक नया अयोध्या पूरी नगरी देखने को मिल रही है, एकदम भव्य नगरी बन चुकी है वो। और वहाँ पर जाके हमें एक अनुभव अलग सा ही हो रहा था, प्रतीत हो रहा था, क्योंकि एक वो माहौल बन रहा था। तो सुबह साढ़े छः बजे 22 तारीख को जब जिस दिन प्राण प्रतिष्ठा थी, तो उस दिन मेरे टेंट सिटी में क्या हुआ कि एक नॉक हुआ मेरे दरवाजे पे, दरवाज़ा दरवाज़ा किसी ने खटखटाया, तो मुझे लगा कोई होगा, तो मैंने उसको खोला तो वहाँ पर कोई नहीं था।
दरवाजा किसी ने खटखटाया। जी।
फिर मैं वापस अपने बेड पर आया, लेकिन बेड पे आने से पहले फिर खटखटाया ज़ोर से, फिर मैंने खोला, कोई नहीं था, दूर दूर तक कोई नहीं था। मुझे लगा कोई बच्चा होगा, फिर भी ध्यान दिया, कोई सब गेट बंद थे सबके, सुबह सुबह कौन उठता है।
बिल्कुल, हाँ।
तो मुझे लगा कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, और मैंने कहा शायद हवा से हो रहा होगा, लेकिन मैंने जैसे ही बंद करने लगा तो ऊपर मेरे जस्ट एक वानर राज जो बंदर था एक, वो मुझे आशीर्वाद दे रहा था एकदम, उसका पूरा हाथ एकदम वो टेंट से दिख रहा था कि मेरे सिर के ऊपर जस्ट हाथ था। तो वो एक अपने आप में मुझे एक ऐसा अनुभूति हुई कि एक ये चमत्कार से बड़ा नहीं है अपने आप में।
बिल्कुल सही बात है। अपने मन की जो अनुभूति होती है उससे बड़ा कुछ नहीं होता। सोमेश्वर जब भी पूरा घटनाक्रम बता रहे हैं, अभी देखिए उनके अभी भी आप उसे महसूस कर सकते हैं कि उन्होंने जो पूरा घटनाक्रम बताया इस समय भी वो फील कर रहे हैं उस चीज़ को। तो ये अपने आप में ईश्वर की कृपा ही होती है कि आप जब पूरे मन से लग जाते हैं किसी काम में, जब पूरी श्रद्धा से लग जाते हैं, तो ऐसा लगता है कि खुद साक्षात ईश्वर आपके साथ हैं और आपको आगे बढ़ा रहे हैं उस काम के लिए, और आपकी जो श्रद्धा है वो उसमें पूरी लग जाती है। बहुत सारा अनुभव आपका अभी तक रहा है, उम्र बहुत कम है लेकिन उसके बावजूद भी अनुभव इतना आप ले चुके हैं। मंच पे बहुत सारे लोग थे, ऐसे सिंगर भी थे जिन्हें आप बचपन से देखते आ रहे थे, सोच रहे थे कि इनके साथ कभी आप सिंगिंग कर पाएँ, सारी चीज़ें, वो सब कुछ सामने था, एक सपना सच जैसा होना था। तो क्या फिल्मों में आपने और भी सिंगर से आप कभी आपकी मुलाकात हो पाई? क्या किसी फिल्म के लिए आप कुछ काम कर पाए? कभी ऐसा कोई ड्रीम आप पाल के चल रहे थे कि भी वो अभी तक कुछ पूरा हो पाया?
जी बिल्कुल, मैंने अभी तक तीन मूवीज़ करी हैं। पहले हमारे जो गुरु हैं, जो मेरे जिनके मैं सानिध्य में रहा, उनका नाम है जयरूप जीवन जी, जिन्होंने मुझे एक्टिंग भी सिखाई और एनएसडी के हैं, वो नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से हैं और एलुमनाई हैं उनके। तो उन्होंने डायरेक्शन भी हमें सिखाया, कैमरे के पीछे किस तरह का काम होता है वो भी सिखाया। और उन्होंने एक अपनी पुस्तक अनुकरण में लिखा हुआ अभी कि नवरस जो होते हैं वो भी सिखाए हमें। तो हमें एक एक्टिंग का भी एक्सपीरियंस सिंगिंग के साथ हमें उनसे मिला।
और उन्होंने हमें प्रॉमिस किया था कि सोमेश्वर आप लोगों के जो ग्रुप है करीब मैं उन उनके साथ हम लोग करीब तेरह से पंद्रह स्टूडेंट्स रहे हैं जिन्होंने बहुत सारे प्लेस किए हैं अपने आप में। वहाँ पे रंगमंच से भी मैं जुड़ा और थिएटर किया मैंने, यहाँ पे रविंद्र मंच पे भी गए और जो जे के के है जवाहर कला केंद्र, उनसे उनसे भी मैं जुड़ पाया और वहाँ पे हमने खूब सारे प्लेस किए। वहाँ पे हम लोगों को ऐसा लगा था कि हमें मूवी का भी एक एक्सपीरियंस सर करवा दें तो बहुत अच्छा रहेगा। तो हमने गुजारिश की सर से कि सर हमें एक बॉलीवुड मूवी में भी अगर आप काम अगर आप बता सकें तो हमें कुछ सीखने को मिलेगा। लेकिन हमें नहीं पता था कि उनका भी सानिध्य में रहकर हम लोगों ने तीन बॉलीवुड मूवी करी उनके डायरेक्शन में, जिसमें पहला तो हमारा था जय माँ शाकंभरी जो खुद ही उन्होंने डायरेक्ट की थी। उसके बाद चंद्रप्रकाश द्विवेदी जी की जो थी जेड प्लस जो यहीं पे शूट हुआ था, वो भी हमने किया।
जी, जी, जी।
उसमें मैंने कास्टिंग भी किया और उसमें कई कलाकारों को मैंने यहाँ पर मंच दिया, मौका दिया। और तीसरा जो मूवी आया जो अभी आ रहा है जुडिशियल कस्टडी, उसमें मेरे दो गाने हैं।
अरे
तो बेसिकली एक अपने आप में एक ऐसा होता गया कि हाँ तीन बॉलीवुड मूवी का भी एक्सपीरियंस उन एक गुरु के माध्यम से हमें मिला।
बहुत बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी बात है। पूरा जो साक्षात्कार चल रहा है, इंटरव्यू चल रहा है, आप देखिए संत महिमा क्या होती है और गुरु कृपा क्या होती है, साक्षात दर्शन कर पाएंगे आप। इनका जो अनुभव है, इनका जीवन जो है, इनकी जो लाइफ स्टाइल है, उसके पीछे की जो प्रेरणा है, कहीं ना कहीं बड़ों का आशीर्वाद और संतों की जो कृपा है वो अपने आप में बहुत मायने रखती है। तीन फिल्मों में काम कर चुके हैं। आपका कोई फिल्म का गाना जो आपके दिल के बिल्कुल करीब है, जो आपने खुद ने गाया है, क्या वो दर्शकों के साथ साझा साझा करना चाहेंगे?
बिल्कुल, एक अभी गाना एक आ रहा है हमारा, तू बस तू ही तू है, जो हम अभी रिलीज़ करेंगे। तो मैं चाह रहा हूँ कि क्योंकि बेसिकली अभी हमारे कुछ ऊपर से अभी निर्देश नहीं है तो कुछ गाने के, तो मैं कोशिश करूँगा आगे आपको वो जल्दी सुनने को मिलेगा जुडिशियल कस्टडी में, और ओटीटी पे वो जल्द रिलीज़ होगी और वो आपको सुनने को मिलेगी।
और कोई एक ऐसा गाना दर्शकों के साथ साझा करना चाहें जो आप पहले फिल्म में कर चुके हैं?
बिल्कुल, मैं अयोध्या से अभी आया हूँ तो वो पूरा राममयी हो रही है और वहाँ पे हमारा एक ही गाना चल रहा है कि प्रभु की सवारी आज अवध में पधारी, दीप जला और करो रे तैयारी, महल दु महलों से झांके नर नारी, सिए संग आए मेरे अवध बिहारी, देखें पल पल महल से हल चल, तीनों माता मांगे मंगल, तीनों माता मांगे मंगल, नगर नगर में बटे मिठाई, चले पटाखे मिले बधाई, थाल लिए आरती उतारे, आए हैं मेरे रघुराई, छटा ये निराली है,
हाँ, हाँ।
आज दिवाली है।
बहुत खूब, बहुत खूब। आज दिवाली है, बहुत खूब। 22 जनवरी का वो दिन जो भारत के इतिहास में अमर हो गया है, स्वर्णिम अक्षरों में लिखा गया है, जिसका इंतजार दशकों से था, वो पंक्तियाँ आपके सामने इन्होंने प्रस्तुत की कि आज दिवाली है। सोशल मीडिया पे भी ये जो गीत है, अपने आप में ये जो भजन है, ये बहुत हिट हुआ है और लगातार लोग इसे सुन भी रहे हैं। इसके साथ ही एक और मैं आपसे बेहद महत्वपूर्ण सवाल पूछना चाहूँगा, यूपीएससी में आपका जिक्र किया जा रहा है, आखिरकार वो क्या अ, मामला है?
जी, आरपीएससी में अभी ये बोला गया था कि अभी भारत भूषण हमें अभी सेंट्रल मिनिस्ट्री से मिला है, सामाजिक न्याय और आधिकारिक मंत्रालय से। तो वहाँ से भी मुझे एक कॉल आया कि सर आपका हमने नाम डाला है और ये <laughs> चीज़ें मैंने आज खुद सर्च करा तो वो उसमें आरपीएससी पे शो कर रहा है कि उसकी कि भाई आप भारत भूषण 2023 सोमेश्वर ने, तो अपने आप को एक नाम देखकर बहुत एक गौरवान्वित महसूस हो रहा है और एक सौभाग्यशाली मान रहा हूँ कि ये बिनु हरि कृपा मिला ही नहीं संता, जैसा मैं बारी बारी बता रहा हूँ।
अच्छा। बहुत खुशी की बात होगी।
<laughs> तो मैं भी यही चाह रहा हूँ कि जो गुरु की जो कृपा है और जो माता पिता का आशीर्वाद है बना रहे और सभी पे, और मैं कुछ कर सकूँ।
महाराष्ट्र से जुड़ी कौन सी याद है जो आपके साथ चली जा रही है और जो कीर्तिमान आप रचे जा रहे हैं?
जी आ, मैं 2012 में इंडियन आइडल 6 में था। इंडियन आइडल मुझे आ, मौका मिला था और टॉप फिफ्टीज़ में भी रहा। वहाँ पे मेरी तबीयत ख़राब होने के चक्कर में मैं मैंने कहा कि अब वहाँ पे कंपटीशन था Voice of Maharashtra जो यूथ आइकन था, और वो लोकमत ने ऑर्गेनाइज करवाया था, पेपर है वहाँ का मराठी पेपर, तो उन्होंने एक कंपटीशन रखा था और उन्होंने मुझे वाइल्ड कार्ड एंट्री से मुझे दिया मौका, क्योंकि मैं बहुत आगे गया था इंडियन आइडल में, और वहाँ पे मुझे ये खिताब दिया गया। और Voice of Maharashtra में 2012 से बन गया था, 2012 से हम लोग अभी कंटिन्यू कर रहे हैं, अभी तक उसके बाद कोई कंपटीशन हुआ नहीं। तो ये भी एक मेरे लिए एक बड़ी बात है, अचीवमेंट।
ये अचीवमेंट है अपने आप में, मील का पत्थर कहीं ना कहीं आपके करियर के लिए भी साबित होगा ये। इसके साथ ही ऐसे कौन से सिंगर को आप चाहते हैं कि भी उनको, उनके साथ आप गाना गाएं या फिर उनका कोई गीत आपको गाने का मौका मिल जाए? जीवन में हर किसी के लिए आइडियल होता है, तो आपके लिए कौन है?
देखिए, मेरे लिए आइडल सभी सभी आर्टिस्ट अपने आप में स्थान रखते हैं, लेकिन मैं जिनते जिनके गाने गाता आया हूँ या सुनता आया हूँ वो किशोर कुमार जी हैं, बहुत बड़े अपने आप में लेजेंड थे वो। और किशोर कुमार जी की जो आवाज़ थी वो एकदम खुली आवाज़ थी, उन पर कोई भी नेज़ल साउंड नहीं आता था कि, और प्रॉपर प्लेबैक वॉइस थी। आ, उसके बाद अगर आप बात करें, मोहम्मद रफ़ी साहब भी थे और अपने आप में बहुत अच्छे उन, उनका स्केल था। और अगर आप बात करें नए सिंगर्स के बारे में तो अरिजीत सिंह हैं, सोनू निगम सर को मैं बचपन से सुनता आ रहा हूँ, के के हैं, तो ये के के और इन लोगों का क्लासिकल बैकग्राउंड रहा है, अरिजीत सिंह का क्लासिकल बैकग्राउंड रहा है, तो हमें लगता है कि हम, और मेरा भी क्लासिकल बैकग्राउंड रहा है, तो हम यही चाहते हैं कि जो भी प्लेबैक वॉइस आती है बॉलीवुड में, क्योंकि आजकल बच्चे कोई भी चीज़ को देखते हैं वो अपनी परि वो मेहनत नहीं करना चाहते, तो हम चाहते हैं कि बिना गुरु के शॉर्टकट चाहते हैं एग्जैक्टली।
बिल्कुल सही बात, शॉर्टकट चाहते हैं।
तो वो गुरु के बिना अगर आप शिक्षा नहीं लेते हैं तो वो क्लासिकल सिंगिंग भी अधूरी रहती है। तो हमने वो भी बारह गुरु मुझे मिले हैं, उन उनके घाट घाट का पानी पिया है हमने।
बहुत बढ़िया।
तो मेरे महेश चंद्र शर्मा जी हैं, श्रेया घोषाल के गुरु जो हैं, वो उनसे भी मुझे सीखने का एक मौका मिला है।
जी, जी, जी। बहुत खूब।
तो ऐसे बहुत गुरु आए हैं, जैसे अब यहाँ के पंडित कुंदनमल जी थे हमारे, जो उन उनका भी सानिध्य मुझे मिला है। आलोक भट्ट जी हैं जो आकाशवाणी में थे, उनका भी सानिध्य मिला। ऐसे बहुत सारे गुरु रहे हैं मेरे अलग अलग, जो जिन्होंने मुझे शिक्षा कहीं ना कहीं देते रहे वो, और मैं आगे बढ़ता गया।
जी। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा अनुभव है और बहुत अच्छी बातचीत भी यहाँ पर हो रही है। एक मैं आपसे जो आपका फेवरेट सॉन्ग है बॉलीवुड का, कोई भी एक पंक्ति मैं चाहूँगा आप दर्शकों के लिए आप ज़रूर सुनाएं।
जी, मैंने आपको बताया मैं किशोर कुमार सर को काफ़ी फॉलो करता हूँ, तो उनका एक बहुत ही प्यारा गीत है कि भंवरे की गुंजन है मेरा दिल, कब से संभाले रखा है दिल, तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए, मुझे कब से थी प्यार की जुस्तजू, मेरी जिंदगानी में है तू ही तू, मैं आया हूँ दुनिया में तेरे लिए, मेरे दिल में झूमे तेरी आरज़ू, भंवरे की गुंजन है मेरा दिल, कब से संभाले रखा है दिल, तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए, आप सबके लिए।
<laughs> बहुत खूब, सबके लिए, और ये कार्यक्रम भी आप सबके लिए ही है। बहुत अच्छी चर्चा यहाँ पर हुई है सोमेश्वर जी से और उन्होंने पूरा जो अपना अनुभव था वो साझा किया। बहुत बहुत धन्यवाद आप पत्रिका टीवी के साथ जुड़े और आपने अनुभव साझा किया यहाँ पे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।
उम्मीद करते हैं आपको भी ये कार्यक्रम बहुत अच्छा लगा। इसी प्रकार की और साक्षात्कार आप तक लेकर पहुंचेंगे, मुलाकात आपसे करवाएंगे देश के प्रसिद्ध हस्तियों से और ऐसे लोगों से जो आगे बढ़ रहे हैं अनुभव के साथ साझा करके संतों की वाणियों को और साथ ही उन लोगों को जिनको पूरा विश्व देखता आया है। नमस्कार।